Hello everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कुछ हेल्पफुल Kitchen tips. तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं, तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ में जो बेल बटन है इसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी न्यू वीडियो मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो दोस्तों आपने देखा ही होगा कि अक्सर बारिश के इस मौसम में हमारे kitchen के कुछ ऐसे सामान होते हैं जिसमें अक्सर कीड़ा लग जाता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे हेल्पफुल Kitchen tips शेयर करने जा रही हूँ जिससे आप इन सभी चीज़ों को बचाए रख सकेंगे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। और मेरे लिए ये Kitchen tips बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहे हैं दोस्तों। ये जो चीज़ें हैं ये मैं खुद आजमाती हूँ अपने kitchen में, तभी आज मैं आप लोगों के साथ ये टिप्स शेयर करने जा रही हूँ। और वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, वरना हो सकता है आप कुछ इंपॉर्टेंट मिस कर देंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करने जा रही हूँ आटे की। जब भी हम आटा बनाकर रखते हैं, इस तरह से गूंद कर रखते हैं ना, तो उसमें आपने अक्सर देखा होगा कि पपड़ी सी जमने लग जाती है जब हम उसे फ्रिज में रखते हैं। तो फ्रिज में ये पपड़ी ना जमे, इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको लेना है रिफाइंड ऑयल। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हो, जो भी आप इस्तेमाल करते हो उसे ले लीजिए और स्पून की हेल्प से या फिर फिंगर की हेल्प से उसे आटे पर इस तरीके से लगा दीजिए। इससे आपका जो आटा है वो नरम बना रहेगा और सूखेगा नहीं। आप इसे अच्छे से कवर कर कर फ्रिज में रख सकते हो आप, और इसे आप नेक्स्ट डे भी यूज़ कर सकते हो। तो ये थी मेरी सबसे पहली Kitchen टिप। अब बात कर लेते हैं सेकंड टिप की। आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी हम आलू के परांठे बनाते हैं तो हम क्या करते हैं कि गर्मा गर्म ही उन आलूओं को परांठे बनाने लगते हैं, तो उससे क्या होता है, परांठे टूटने लगते हैं। इसके लिए आप क्या कीजिए, आलू को छील कर फ्रिज में रख दीजिए। जब वो ठंडा हो जाए अच्छे से, उसके बाद ही परांठे बनाइए। परांठे बहुत ही अच्छे बनेंगे और टूटेंगे भी नहीं। तीसरी जो टिप है दोस्तों वो है भिंडी। भिंडी आपने देखा होगा अक्सर ही अगर हम क्या करते हैं, जब हम भिंडी को धोकर ही तुरंत ही सब्जी बना लेते हैं, काट कर सुखा कर, तो उससे वो क्या होता है कि वो चिपचिपी सी बनने लग जाती है। उसमें जो लिक्विड जो पदार्थ होता है वो निकलने लग जाता है और जिससे भिंडी खिली खिली सी नहीं बनती है, अच्छी नहीं लगती है खाने में भी। तो इसके लिए आप क्या करिए कि भिंडी को काट कर फ्रिज में रख दीजिए और अगले दिन पकाइए। इससे आपकी भिंडी जो है वो अच्छी बनेगी और खिली खिली बनेगी और स्वाद भी बनेगी। नेक्स्ट जो टिप है दोस्तों वो ये है कि अक्सर आपने देखा होगा आटे में भी इस वक्त सुरसरी वगैरह हो जाती है और कीड़े हो जाते हैं। तो इसके लिए आप क्या कीजिए, आटे को जब भी आप कनस्तर में डालते हैं तो इस तरीके से नमक डाल दीजिए, जिस तरीके से मैं यहाँ पर डालती हूँ। मैं इस मौसम में अक्सर ही नमक को डालती हूँ। एक चम्मच या दो चम्मच आप नमक को डाल दीजिए और उसके बाद इसमें आटा डालिएगा। तो इसे इस तरीके से आप बस कनस्तर में डाल दीजिए और इससे आपका आटा जो है वो ज़्यादा दिन तक सेफ रहेगा और कीड़ा भी नहीं लगेगा। और आपने थोड़ा नमक मिलाना है, बहुत ज़्यादा नमक मत मिलाइए, बस एक से दो चम्मच नमक काफ़ी होगा। और आप चाहें तो आटे के बीच में भी नमक डाल सकते हैं। अगली जो टिप है दोस्तों वो है चावल। चावल में भी अक्सर आपने देखा होगा सुरसरी हो जाती है या फिर कीड़े होने लगते हैं। तो जब भी आप चावल को स्टोर करते हैं तो आपने क्या करना है, मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक demo कर कर दिखा रही हूँ और मैं भी इसी तरीके से चावल को स्टोर करती हूँ इन दिनों में। तो चावलों में आप एक चम्मच चाहें तो नमक मिला सकते हैं या फिर हल्दी मिला सकते हैं। और हल्दी या नमक का स्वाद चावलों में बरकरार नहीं रहेगा, क्योंकि जब भी आप चावलों को वॉश करके इस्तेमाल करते हैं तो चार से पाँच बार अच्छे से चावलों को धो लीजिए, उससे हल्दी का रंग भी निकल जाएगा और नमक भी निकल जाएगा। मैंने आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, आप चाहें तो नमक मिला सकते हैं या फिर आप हल्दी मिला सकते हैं।
इन दोनों ही चीज़ों को आप मिक्स कर सकते हो चावलों में, और दोनों चीज़ों को एक साथ मिक्स मत कीजिए, वैसे कर भी लेते हैं तो कोई नुकसान नहीं है, बट आप चाहें तो खाली नमक भी इस्तेमाल कर सकते हो और या फिर खाली हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और अच्छे से चावलों को मिक्स कर कर उसमें रख दीजिए और थोड़ी देर में आप देखेंगे, ये देखिए साइड पर आपको सुरसुरी नज़र आ रही है, कीड़े निकल जाएंगे। जो भी अगर उसमें कीड़े होंगे तो वो निकल जाएंगे, और अगर आप नमक मिलाकर रखेंगे तो कीड़े होंगे ही नहीं। तो ये देखिए मैंने इसमें बाउल में एक कटोरी चावल ले लिया और इसमें नमक इस तरीके से मिक्स कर कर रख दिया है। अब आप इसे किसी भी कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में आपने चावलों को रखना है दोस्तों। और एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, जब भी आप इन चीज़ों को यूज़ करते हैं, चावल, आटा या और कोई मसाले, तो आप जिन बर्तनों में उन्हें स्टोर कर रहे हैं वो बिल्कुल सूखे हों, उनमें पानी वगैरह ना लगा हो, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। आप चाहें तो इन चावलों को धूप भी लगा कर रख सकते हो और या फिर ऐसे ही रख सकते हो, तो इससे भी आपके चावल जो है वो लंबे समय तक सुरक्षित बने रहेंगे और कीड़ों से बचे रहेंगे। अब बारी आती है नमक की। नमक भी आपने देखा होगा इस मौसम में सील जाता है, तो आप नमक को एयर टाइट कांच की बरनी में डालकर रखें इस तरीके से, जैसे कि मैं यहाँ पर डालकर रख रही हूँ। तो इस तरीके से आपका जो नमक है वो सीलेगा नहीं, नमक में सीलन नहीं आएगी और नमक चिपचिपा नहीं बनेगा, और इससे आपका नमक भी जो है वो सीलन वाला नहीं होगा। अक्सर आपने देखा होगा नमक सील जाता है, गीला गीला सा लगता है, तो वो भी नहीं होगा। तो इस तरीके से मैंने नमक को इस कांच की बरनी में डाल दिया है और एयर टाइट कंटेनर है ये, तो इस तरीके से आप इसे भरकर रख सकते हो। नेक्स्ट जो टिप है दोस्तों वो ये है कि शहद आपने देखा होगा अक्सर इस वक्त इस मौसम में शहद में चींटियाँ आने लगती है। तो मैं क्या करती हूँ, शहद सामने अगर रखा हो तो इस्तेमाल भी रोज़ होता है, और अगर रोज़ इस्तेमाल ना करना हो तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हो। छोटी सी इस तरीके से आप एक कटोरी ले लीजिए, ये प्लास्टिक बाउल है या फिर प्लास्टिक बाउल भी ले सकते हो आप, और इस तरीके से मैंने इसमें पानी डालकर रख दिया है, इससे चींटियाँ नहीं लगेगी। ये भी एक बहुत अच्छी तरीका है चींटियों से शहद को बचाने का। अब बारी आती है घी की। घी भी आप जानते हो अक्सर चींटियाँ आने लग जाती हैं घी में भी इस मौसम में, और या फिर वो जम जाता है। तो आप इसके लिए क्या कीजिए, घी को बाहर निकाल कर रख दीजिए। एक घंटा या दो घंटे के लिए आप घी को बाहर निकाल कर रख दीजिए, और इसके बाद आप इसे इस तरीके से एयर टाइट डिब्बे में डाल लीजिए। ये प्लास्टिक का डिब्बा है मेरा, इसी में मैं घी डाल कर रखती हूँ। और इस तरीके से आप इसे कवर कर कर फ्रिज में रख सकते हो, या फिर आप इसे भी इस तरीके से पानी के बर्तन में रख सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर शहद को रखा हुआ है। तो इससे भी आपका जो घी है वो चींटियों से भी बचा रहेगा, और घी को आपने अगर पिघला हुआ यूज़ करना है तो आप इस तरीके से भी आसानी से यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों यही थे मेरे आज के useful kitchen tips. I hope कि आपको ये पसंद आए होंगे, और पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरे आज के टिप कैसे लगे, और प्लीज़ दोस्तों और लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक और इंस्टाग्राम पे। मैं आपसे मिलती हूँ और भी हेल्पफुल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.